हेलो, जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सलेंट यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जो कि ये पेपर है आपका पुराना पेपर है और इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं इस परीक्षा में। तो आप यदि आईटीआई कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है, तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, ठीक है। इस वीडियो में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ, तो ध्यान से आप देखते जाइए। चलिए, यहाँ पर पुराना पेपर है, हम देख लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों एक यहाँ पेपर मुझे प्राप्त हुआ है, सोचा मैंने आपको यहाँ पर दिखा दूँ। तो ये देखिए, आप पहले तो वीडियो की क्वालिटी जो है बढ़ा लीजिए, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा धुंधलापन निकलेगा, क्योंकि आपका ये एक पेपर है और पेपर का स्कैन किया गया है। जैसे कि पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन से इनपुट डिवाइस का उपयोग कंप्यूटर गेमिंग खेलने के लिए किया जाता है। तो ये गेमिंग खेलने के लिए कह रहा है, तो यहाँ पर हमारा जो गो ऑप्शन दिया गया है ज्वाइन छड़ी, ठीक है, किसका प्रयोग किया जाता है उस समय, तो ज्वाइन छड़ी का प्रयोग किया जाता है, जो कि यहाँ पर हमारा गो ऑप्शन दिया गया है, तो गो ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो पे। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग दृश्य को कैप्चर तथा स्टोर करने के लिए किया जाता है जब आप पहाड़ी एवं जब आप एक पहाड़ी स्टेशन या विजिट करने जाते हैं या जाता है तो। तो दोस्तों उस समय तो आप सीपीयू का प्रयोग नहीं कर सकते, ना ही फोटो स्कैनर का प्रयोग कर सकते, ना ही हैंड हैंड स्कैनर का प्रयोग कर सकते। आप डिजिटल कैमरा का प्रयोग कर सकते, अर्थात कहीं भी जा सकते हैं तो डिजिटल कैमरा लेकर साथ जा सकते हैं, चाहे पहाड़ी हो चाहे कहीं भी आपको जाना हो। तो यहाँ पर जो हमारा घ ऑप्शन दिया गया है, ये क्वेश्चन के अनुसार हमारा घ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। कह रहा है क्वेश्चन कि एक का उपयोग खाली स्थान कैड और कैम एप्लीकेशन के लिए किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो कैड यहाँ पर लिखा गया है और कैम लिखा गया है, तो दोस्तों आप सभी को मालूम है कि एक आपका कैम स्कैनर आता है, जो कि कोई भी बुक और कोई भी आप जो भी चीज़ है उसको आप स्कैन करके अपने मोबाइल में स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपसे वही क्वेश्चन कर रहा है, तो यहाँ पर जब कैम का लिखा गया है तो यहाँ पर कैम स्कैनर होगा, न ही प्रिंटर होगा, न ही बारकोड रीडर होगा और न ही प्लास्टर होगा। ये आपका होगा ख ऑप्शन, अर्थात कैम स्कैनर, जो कि यहाँ पर हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर ख करेक्ट आंसर। क्लियर है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर तीन का हमारा ख ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। कह रहा है क्वेश्चन की दो प्रचलित पॉइंट डिवाइस हैं, प्रचलित मतलब कि जिससे आपका काम हो सके कंप्यूटर में। अब जैसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, जो आपका एम्प्लॉयबिलिटी होते हैं उसमें ज़्यादा से क्वेश्चन आपको कंप्यूटर से ही मिलते हैं और कुछ क्वेश्चन आपको ग्रामर से भी मिलते हैं, ठीक है। तो यदि आप कंप्यूटर वाले वीडियो हमारी नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख लीजिए, जिसमें आपको कंप्यूटर से संबंधित जो कि आईटीआई के लेवल का क्वेश्चन है वैसे क्वेश्चन आपको बताया गया, तो वहाँ से भी आप जाकर देख सकते हैं।
तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि दो प्रचलित पॉइंट डिवाइसें हैं। तो देखिए M I C R O S, यार ये तो पॉइंट नहीं है, अर्थात यहाँ पर कहने का मतलब कि जिससे हमारा हर कार्य हो सके। तो यहाँ पर देखिए जो ज्वाइंट छड़ी है इससे हमारा कंप्यूटर क्या होता है, ऑपरेट होता है, मतलब कि ओपन होता है, और ये जो माउस है इससे हमारा क्या होता है, चलता है। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर दिया गया है गो ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर पाँच पे। कह रहा है क्वेश्चन कि आठ बिट्स खाली स्थान पॉइंट या पॉइंट से, तो इसमें आपका कितना होता है, आठ पॉइंट्स वाले में गो ऑप्शन सही हो जाएगा, एक होता है। कितना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे। कह रहा है क्वेश्चन कि बाहरी मेमोरी या खाली स्थान अस्थायी स्टोरेज का एक फार्म है। तो ये जिसको हम द्वितीयक मेमोरी कहते हैं ये आपका होता है। तो बाहरी मेमोरी या द्वितीयक अस्थायी स्टोरेज का एक फार्म है जो कि यहाँ पर हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर क करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक आध दो क्वेश्चन आपको मिस्टेक मिलेगा लेकिन आप उसको घबराइए जिन, बहुत ही अच्छा आपको वीडियो बताने वाला हूँ वीडियो के माध्यम से क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि जी यू आई का मतलब होता है, तो इसका पूरा नाम होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जो कि यहाँ पर हमारा दिया गया है गो ऑप्शन। तो क्वेश्चन के अनुसार हमारा गो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे। क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों कि एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन तक एक फाइल खाली स्थान फोल्डर को मूव करने के लिए खाली स्थान विकल्प का उपयोग करते हैं। देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कॉपी और पेस्ट का ऑप्शन चूज कर देते हैं, क्योंकि कॉपी से हम कॉपी कर देते हैं और दूसरे फाइल में हम पेस्ट कर देते हैं। तो इससे क्या होता है कि आपका जो पहले जिस फोल्डर में आपका फाइल था उसमें भी रह जाता है और जहां पर आप पेस्ट करते हैं वहां पर भी चला जाता है। लेकिन इस क्वेश्चन में आपसे कह रहा है कि फोल्डर को मूव करने के लिए, मतलब कि भेजने के लिए, न कि यदि हम भेज दें तो हमारे पास वो न रहे, तो उसके लिए हम प्रयोग करते हैं मूव और पेस्ट का। क्या करते हैं दोस्तों, मूव और पेस्ट का करते हैं भेजने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर जो ग दिया गया है, क्वेश्चन के अनुसार हमारा ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि खाली स्थान उपलब्ध कमांडो की एक सूची है। तो जहां पर कमांडो की सूची होती है उसको हम मेनू बार कहते हैं। क्या कहते हैं, मेनू बार कहते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा दिया गया है गो ऑप्शन, तो ये हमारा क्वेश्चन के अनुसार हमारा गो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि विभिन्न प्रकार के इंटरटेंस खाली स्थान है। यहाँ पर पूछा गया कि विभिन्न प्रकार के इंटरटेंस है, बाएं व दाएं इंटरटेंस जो होते हैं, ठीक है, जो आपको ऊपर से नीचे और नीचे से नीचे जो हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल टूल बार कहा जाता है, वही यहाँ पर कह रहा है। तो यहाँ पर जो हमारा दिया गया है ऑप्शन नंबर क, ये क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर क करेक्ट हो जाता है, दस का क हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे कह रहा है क्वेश्चन कि अंतिम प्रिंट आउट लेने के पहले लिया जाता है, प्रिंट आउट में कैम प्रतीत होगा, ये देखने के लिए आप वर्कशीट के खाली स्थान को देख सकते हैं। तो देखिए भाई, कोई भी आप प्रिंटर लेते हैं, यदि आप पहले उससे प्रिंट करेंगे तो क्या होगा, वो अपना प्रिंटर के बारे में प्रीव्यू देगा, ठीक है। कोई भी आप प्रिंटर यूज करते हैं, आप देखिएगा प्रैक्टिकली आप चीज़ कर सकते हैं, या किसी से आप पूछ सकते हैं जो भी आपके आसपास दुकान हो, यदि उनके पास प्रिंटर हो तो। तो वहाँ पर देखिएगा जब आप पहला प्रिंट करेंगे तो उसमें क्या होगा, प्रिंटर प्रीव्यू देगा, मतलब कि प्रिंटर के बारे में देगा। तो यहाँ पर जो हमारा दिया गया क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ग, ये क्वेश्चन के अनुसार हमारा ग ऑप्शन करेक्ट हो जाता है कि प्रिंट प्रीव्यू। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे कह रहा है क्वेश्चन की ब्रांड बैंड रेफर करता है, ब्रांड जो बैंड रेफर होता है वो क्या करता है। तो दोस्तों ये जो है क्या करता है, जैसे कि ऑप्शन दे दिए गए कि डाटा ट्रांसफ़र की जाती है और डाटा ट्रांसफ़र की मात्रा और दोनों क और कह और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें जो आपका ऑप्शन दिया गया है बिल्कुल कोई भी ऑप्शन आपका सही नहीं होता, तो हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर जो डी दिया गया है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन कि बीबीसी विकल्प का उपयोग खाली स्थान को ईमेल की एक कॉपी भेजने के लिए की जाती है। तो देखिए ये कैसे भेजी जाती है, तो कई लोगों को बिना देर किए उन्हें जानकारी देने के लिए हम यहाँ पर तत्काल में बीबीसी विकल्प का उपयोग करते हैं, जो कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन में दिया गया है क्वेश्चन नंबर ख करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पे कह रहा है क्वेश्चन कि ए एन तथा सॉरी ए एन the या दिस से रिक्त स्थानों को भरिए। यहाँ पर दिया गया पहले खाली स्थान, ये आपका जो आप पढ़ेंगे जो आपका आर्टिकल होता है, ये आर्टिकल से क्वेश्चन उठाया गया है, बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। तो पूछ रहा है कि एलिफेंट एरोप्लेन दिया गया, खाली स्थान दिया गया एरोप्लेन, यहाँ पर धुंधलापन टाइप का दिख रहा है, खाली स्थान है aeroplane flies in the air. तो ये आ क्या हो जाएगा, ये आपका जो एरोप्लेन है ये आपका प्रॉपर नाउन है। तो यहाँ पर देखिए the aeroplane this in the fair हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए द आपका फिल होगा, क्या होगा दोस्तों, द होगा, the aeroplane file flies in the air हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो ग दिया गया ये क्वेश्चन के अनुसार हमारा ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे कह रहा है क्वेश्चन कि शब्दों के एक समूह जो वाक्य बनाता है परंतु पूरी वाक्य नहीं कहलाता है वो लोकोक्तियाँ कहलाती है। अर्थात कई शब्दों को बनाकर एक शब्द बनता है परंतु पूरी वाक्य वो नहीं बनता है, तो उसे हम लोकोक्तियाँ कहते हैं, अर्थात प्रोबल्स कहते हैं, जो कि यहाँ पर हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर क। तो क्वेश्चन के अनुसार हमारा क ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह पे कह रहा है क्वेश्चन कि उल्लेखित प्रश्न की प्रक्रिया में सही उत्तर चुनिए। दिया गया है कि when will you see the movie. तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक निश्चित समय के यहाँ पर अवधि को दर्शाएगा, तो और यहाँ पर निश्चित समय के लिए एट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, इसका प्रयोग किया जाता है, आ, एट का किया जाता है, यहाँ पर प्रीपोजिशन यूज होगा एट, यहाँ पर आर्टिकल प्रीपोजिशन यूज होगा एट का, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं एट यहाँ पर दिया गया तीन पंद्रह पी एम टुमारो, टुमारो एक दिन निश्चित काल को यहाँ पर दर्शा रहा है, अनिश्चित को, तो कल का बात कर रहा है, ठीक है, आने वाले कल का। स्टडी होता है तो बीता हुआ होता है, और यहाँ पर टुमारो किया गया है मतलब कि आने वाले कल, तो यहाँ पर निश्चित काल दर्शा रहा है। तो यहाँ पर हमारा जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर को सही हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। कह रहा है क्वेश्चन कि हमें संचार के समय खाली स्थान करना चाहिए। तो संचार के समय ध्यानपूर्वक स्पीकर को सुनना चाहिए। संचार मतलब कि जो आपका संचार रेडियो हो गया उसको यहाँ पर बात कर रहा है, तो उसको हम ध्यानपूर्वक सुन सकते हैं। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर जो को गो दिया गया ये हमारा गो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सही पूर्वक सर्ग को चुनिए। दिया गया है कि the young gentleman is engaged खाली स्थान मिस ब्राउन। तो यहाँ पर दोस्तों दो, दो चीज़ों को यहाँ पर किया गया है, तो यहाँ पर हम विथ का प्रयोग करेंगे, ठीक है, अर्थात यहाँ पर जो ख ऑप्शन दिया गया ये ख ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नॉट हम इन का प्रयोग नहीं हम एट का और नहीं एबव का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा एक गणन संख्या नहीं है। तो देखिए दोस्तों यदि गणन संख्या एक दो तीन चार पाँच छः आठ दस इस तरह यदि संख्या लिखी रहती है तो उसको हम गणना कर देते हैं। अगर यही संख्या हमारी हिंदी में लिखी गई है तो इसको हम गणना नहीं कर पाएंगे, अर्थात ये हमारा गणितीय के अनुसार नहीं आएगा। तो ये हमारा जो ग ऑप्शन दिया गया देख सकते हैं शब्दों में लिखा गया है, ये बिल्कुल हमारा क्या दिया गया नहीं है, अर्थात गलत है, जो कि यहाँ पर गलत ही हमसे पूछ रहा है, तो ये हमारा ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि साइकोलॉजी शब्द में एक खामोश शब्द होता है। सबसे पहले तो यहाँ पर जान लीजिए जो यहाँ पर साइकोलॉजी होता है उसमें पी से शुरू होता है, अर्थात P S Y C H O L O G Y होता है साइकोलॉजी का मीनिंग, ठीक है। अब इसमें पूछ रहा है कि जो इसमें साइलेंट है अर्थात जो खामोश है वो शब्द क्या है, तो पी से शुरू होता है, जो कि हम यहाँ पर साइकोलॉजी पढ़ते हैं और पी से शुरू होता है, तो यहाँ पर जो हमारा साइलेंट है वो हमारा पी है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे। कह रहा है क्वेश्चन की क्रिया की सही भविष्य काल के साथ रिक्त स्थान को भरिए। ही खाली स्थान है for you at the station. तो यहाँ पर दोस्तों भरा जाएगा आपके यहाँ पर क्या करा है भविष्य काल के लिए कह रहा है, तो यहाँ पर हम आपका प्रेजेंट का प्रयोग करेंगे, तो आर आर लगा देंगे, आर वेटिंग, ठीक है। अर्थात यहाँ पर आपका भरेगा ही। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका यदि ही लगाए तो ये आपका क्या भरेगा, कोई भी आपका यहाँ पर सिंगुलर यहाँ पर है तो आपका ही इज रहना चाहिए।
तो ये दोस्तों आपका ही होगा, he will wait होगा, ठीक है, ये आपका घ वाला सही होगा, ठीक है, यहाँ पर आपका घ वाला सही होगा, he will wait for you at the station, ठीक है, नॉट यहाँ पर आपका ख वाला नहीं सही होगा, न है कि क वाला होगा, न ही ग वाला होगा, जो आपका सही होगा ये घ वाला सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 22 पे। कह रहा है क्वेश्चन की सफलता की कुंजी है, सफलता की जो कुंजी है दोस्तों यहाँ पर दिया गया है प्रतिबाधा, अनुसंधान, कठोर कार्य, ये जो है सफलता की एक कुंजी है। तो यहाँ पर हमारा ए भी सही होगा, बी भी सही होगा और यहाँ पर ग भी सही होगा, तो यहाँ पर हम घ सही मारेंगे, अर्थात ये सभी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि एक समान व्यक्ति प्रति मिनट शब्द बोल सकता है, तो ये आपका 125 और यहाँ पर 150 तक बोल सकता है, यहाँ पर एक मिनट में, ठीक है, या प्रति मिनट में कह सकते हैं। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर का। दोस्तों इसमें जो आपका क्वेश्चन पूछा जाता है पच्चीस ही क्वेश्चन पूछा जाता है। मैंने द्वारा जो मुझे पेपर प्राप्त हुआ उसमें तेरह तेईस क्वेश्चन तक थे, वहाँ पर दो क्वेश्चन उसमें मिसिंग थे, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन आप देख सकते हैं, आपका इम्प्लीमेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। यदि आपको कोई भी दिक्कत होती है तो कमेंट में जरूर बता, हो सकता है उसका मैं आपको हल जरूर बताऊँ। इतना ही, मिलते हैं अगले। जय हिंद, वंदे मातरम।